नमस्कार, मैं Abhishek Raj, C E O founder Easyway Global. Sound of mind series का आज दूसरा टॉपिक है और आज का टॉपिक है लॉ ऑफ Cause, कारण एंड इफेक्ट, मतलब प्रभाव, कारण और प्रभाव। इसके बारे में आप आज हम लोग जानेंगे कि कारण और प्रभाव क्या होता है। देखिए, दुनिया में आप जो भी चीजें देख रहे हैं वो आपको प्रभाव दिखता है, उसके पीछे कारण होता है। हर कारण का आपको प्रभाव दिखता है, कारण कभी नहीं दिखता है। अगर आप Exam में फेल होते हैं वो एक प्रभाव है, इफेक्ट है, और उसके एक पीछे कारण था कि आपने पढ़ाई नहीं किया होगा, आप बीमार हो गए होंगे, आपको पता नहीं चला, ये कारण था और इसका प्रभाव ये हुआ कि आप Exam में फेल कर गए। उसी तरह अगर आपने कोई भी क्वालिफिकेशन लिया है, जैसे आपने ITI किया है और आपको ITI में नौकरी नहीं मिला, ITI करने के बाद अगर आपको अच्छी जॉब नहीं मिल पाया, इसके पीछे कारण है। कारण यह है कि आपने पढ़ाई नहीं किया, आपके अंदर स्किल डेवलप नहीं हुआ, आपको ITI का नॉलेज नहीं हुआ, जिसके कारण आपको नौकरी नहीं मिला। मतलब दुनिया में जितने भी लोग सफल हुए हैं वो कहीं ना कहीं कोई कारण की वजह से सफल हो गए और उनकी सफलता को जो आप देख रहे हैं वो प्रभाव है, वो प्रभाव आपको दिख रहा है। तो इसका सीधा अर्थ ये होता है कि अगर आप भी सफल होना चाहते हैं, अगर आप भी सफल होना चाहते हैं, आप भी वो कारण को पैदा कीजिए जो अन्य सफल लोगों ने किया है, तो आपको रिजल्ट भी वही मिलेगा जो अन्य सफल लोगों को मिला है। मतलब अगर किसी को गवर्नमेंट जॉब मिलती है, किसी को सरकारी नौकरी मिली है, तो आपको भी सरकारी नौकरी मिल सकता है। लेकिन इसके पीछे लॉजिक ये है कि उन्होंने जो जो काम किया था उस सरकारी नौकरी लेने के लिए, उसके पास जो कारण था उसके लिए उन्होंने जो जो काम किया वही काम अगर आप भी करते हैं तो आपको भी सफलता मिलेगा, आपको भी सरकारी नौकरी मिल सकता है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो अपने पे अप्लाई करके देखिएगा, आपने ITI किया है, डिप्लोमा किया है, बीटेक किया है, ग्रेजुएशन किया है, जो भी क्वालिफिकेशन लिया है उसके पीछे कारण है। कोई ITI करता है उसका अलग कारण है, किन्होंने डिप्लोमा किया उनका अलग कारण है, किसी ने ग्रेजुएशन किया है, किसी ने इंजीनियरिंग किया है, किसी ने मेडिकल साइंस से डॉक्टर बना है, सबका अपना एक कारण है और वो कारण ही आपको प्रभाव के रूप में दिख रहा है। अगर आपने ITI किया, इसके पीछे एक कारण था और वो कारण आपको पता होगा। आप डेली के एक ही घंटे पढ़ पाते हैं जबकि आपका रूम पार्टनर दो तीन घंटे पढ़ पाता है, इसके पीछे भी कारण है। कारण जो भी है आपको कारण को खोजना पड़ेगा, वो कौन सा कारण है जिसके वजह से आपका ये जो प्रभाव है कि एक घंटा ही पढ़ पाते हैं।
अगर आपसे क्वेश्चन ज़्यादा गलत हो रहा है, इसके पीछे भी कारण है। बहुत सारे कारण हो सकते हैं कि आप पढ़ाई नहीं कर रहे होंगे, क्लास में टीचर की बातों को ध्यान नहीं दे रहे होंगे, सिलेबस का नॉलेज नहीं होगा, मन नहीं लगता होगा पढ़ने में। ये सारे कारण है जिसकी वजह से आपके नंबर कम आ रहे हैं, आपका परफॉर्मेंस कम है। लेकिन आप ही का दोस्त जिसका नंबर ज़्यादा आ रहा है, उसका भी एक कारण है कि वो ज़्यादा समझ पा रहा है, ज़्यादा समय दे रहा है, ज़्यादा सीरियस है। तो आपको भी वो कारण पैदा करना होगा जिसके वजह से आप सफल हो पाएंगे। यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स हमने लिखा है, जैसे प्रकृति कभी अन्याय नहीं करती है। जो नेचर होता है, लॉ ऑफ नेचर, ये कभी अन्याय नहीं करता किसी के साथ। अगर एग्जाम्पल के हम बात करें तो आपको अगर एरोप्लेन से नीचे गिराया जाए तो आप भी जमीन पे आते आते मर जाएंगे। लेकिन दूसरा एग्जाम्पल, अगर प्रधानमंत्री को एरोप्लेन से नीचे गिराया जाए तो क्या प्रधानमंत्री की मौत नहीं होगी? बिल्कुल हो जाएगा, क्योंकि नेचर जो कहता है, प्रकृति में सब सबके लिए समान है। वहां पे नेचर किसी के पोस्ट, कद या पैसे देखकर निर्णय नहीं करता है। मतलब स्पष्ट है कि अगर आप कुछ भी बनना चाहते हैं लाइफ में, प्रकृति हमेशा आपको सपोर्ट करेगी, लेकिन उसके लिए आपको कारण पैदा करना पड़ेगा जिसके वजह से अन्य लोगों ने वहां तक पहुंचे हैं। तो आपको भी अगर वहां तक पहुंचना है तो ये काम आपको करना पड़ेगा। समस्याएं सबके साथ है। समस्याओं में रहकर जो अपने प्रभाव को दिखाता है वही लोग सफल होते हैं। आपको लगता होगा कि जो बड़े लोग हैं उनके पास समस्याएं नहीं है, बिल्कुल समस्याएं हैं, लेकिन उनके पास कुछ अलग तरह के समस्याएं हैं, आपके पास कुछ अलग तरह के समस्याएं हैं। अगर जिंदगी में आप कोई भी काम करना चाहेंगे उसके लिए पैसे की जरूरत नहीं पड़ती है, ये लॉ ऑफ नेचर बोलता है। आप वो काम को करने का प्रयास करें, वो काम हंड्रेड परसेंट होगा और सफल होगा। क्योंकि दुनिया में जितने भी चीजें हुआ है, जितना भी क्रिएशन हुआ है, आज से पहले किसी को पता नहीं था और वो असंभव था, लेकिन उसको संभव बनाया गया। जैसे आज से पहले आपको पता था कि चिट्ठी लिखकर लोग एक दूसरे से संवाद करते थे, समाचार भेजते थे, लेकिन आज एक सेकंड के अंदर में आप किसी से बात कर सकते हैं। लेकिन आज से पचास साल पहले ये असंभव काम था, ये पॉसिबल नहीं था कि लोग एक दूसरे से बात कर पाए। आज से पहले, आज से दो सौ साल पहले, तीन सौ साल पहले आप जाएंगे तो ये भी था कि लोग हवा में कैसे उड़ेंगे, ये असंभव था, मतलब पॉसिबल ही नहीं था कि लोग भी हवा में उड़कर एक दूसरे एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं, लेकिन आज ये पॉसिबल हो गया है। मतलब दुनिया में जो चीजें असंभव लगती है वो असंभव होती नहीं है, बस उसको करने का आपके अंदर वो जुनून होना चाहिए, उस उसको करने का पीछे कारण होना चाहिए, आप उस काम को कर पाएंगे। तो दुनिया के जितने भी बड़े बड़े रिसर्च हुए हैं, दुनिया में जितने भी बड़े बड़े आविष्कार हुए हैं, चाहे दुनिया में जितने भी लोग सफल हुए हैं, वो अपने जीवन को अपने तरीके से नहीं बल्कि लॉ ऑफ नेचर, अपने प्रकृति के नियम के अकॉर्डिंग काम किए हैं, इसके वजह से वो सफल हुए हैं। और हम असफल तभी होते हैं जब हम लॉ ऑफ नेचर को फॉलो नहीं करते हैं। अगर आपको आज इस उम्र में पढ़ने का जरूरत है, स्टडी करने का समय है, अपने आप को ग्रो करने का समय है, अपने आप को कुछ करके दिखाने का समय, और इस समय में अगर आप सोने पर ध्यान दीजिएगा, आप घूमने पर ज़्यादा फोकस कीजिएगा, मोबाइल में बिजी रहेंगे, मतलब ऐसा एक्टिविटी करेंगे जो आपके लक्ष्य है उससे उसका कोई लेना देना नहीं है, तो उसका प्रभाव भी वही दिखेगा जो आप नहीं चाहते हैं। मतलब आपको नौकरी नहीं मिलेगा, आप जीवन में सफल नहीं होंगे, आपको तंगहाली हमेशा पकड़ के रखेगी, आप हमेशा इरिटेट रहेंगे, क्योंकि आपने खुद से उस कारण को पैदा किया है जिसका प्रभाव अभी दिख रहा है। अगर आपके पास पैसा ज़्यादा हो, आपके पास गाड़ी होनी चाहिए, आपके पास पैसा होना चाहिए, अच्छा घर होना चाहिए, अच्छी नौकरी होना चाहिए, ये सब चीज़ होने के लिए लॉ ऑफ नेचर बोलता है कि आप स्टडी कीजिए, आप मेहनत कीजिए, आप अपने आप को डेवलप कीजिए। जबकि इसके उलट आप अपने आप को वैसा जगह बिजी किए हैं जहां से ये काम को अचीव नहीं किया जा सकता है, तो आपको प्रभाव भी कुछ साल बाद वही दिखेगा जो आप नहीं चाहते हैं। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि सब चीज जीवन में अच्छा हो, तो according to law of nature ये बोलता है कि वो कारण को आप पैदा करो जिस कारण से आप उस सफल हो सकते हैं। या अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो अन्य सफल लोगों को देखिए, अन्य सफल लोगों ने जो काम किए हैं, जिस रास्ते पे चले हैं, जिस उसके लिए जितना मेहनत किए हैं, जो जो काम किए वो सब काम आप करो, आपको भी सफलता मिलेगा। क्योंकि लॉ ऑफ नेचर वही बोलता है कि जो जैसा करेगा वैसा बनेगा। तो आप वैसा कीजिए कि आप अच्छा बनिए। तो आज का एपिसोड कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएंगे आप लोग। अगला वीडियो का अगर आपको इंतजार है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। हर सप्ताह के संडे के दिन इस वीडियो को हम लाते हैं। अगर और भी इस तरह के वीडियो लॉ ऑफ नेचर के बारे में और भी वीडियो चाहते हैं और भी मोटिवेशन आपको इससे मिल मिल रहा है तो आप जरूर कमेंट करके हमें बताइएगा, जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा, हम भी थोड़ा सा खुश होंगे और आपके लिए वीडियो हमेशा लाते हैं। तो चलिए, वीडियो को लाइक करने के लिए, शेयर करने के लिए दिल की गहराइयों से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं नए एपिसोड में।